हेलो प्रेंट्स और वल्कम टू मैंट्यूब चैनल सीवियर डिजायन गैस इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही सांदार प्लान जो कि आपका साइज है फ्रोड साइज 22 फिट वाई 40 फिट आप देख सकते हैं 22 फिट वाई 40 फिट है इसमें आपको 3 तो गैस वीडियो के एंड तक जरूर देखना इसकी बिल्कुल भी मत करना और गैस इससे पहले के आपने और भी लैटिश्ट प्लान देखने हैं तो आपको इन सारे प्लांस की जो है इसका साइज है 20 वाई 30 फिट इसका साइज है आपका 20 वाई 40 फिट इसका साइज है और भी काफी प्लांस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इनका लिंक तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आई बिटन में मिल जाएगा वहां से जाके बात कर सकते हैं खुली डिजाइन वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल ट्ले के हमारे प्ले लिस्ट पे जाकर भी देख सकते हैं अगर आप अपना डिजाइन करवाना चाहते तो कंटैक्ट नंबर आपको डिस्करिप्स्छन में मिल जाएगा वहां से याके ट्हांक्ते करसकते हैं चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इसमें आपको कुछ मैंट कर सकते हैं तो सबसे पहले आपका जो road है मैं रेरोड है यह इस्ट में है Bruce है दूसरा road है आपका नौंऄर्थ में एर तो इसका क्लाइंट की requirement के according जो मैंटे-अ एस्ट में रखा गया है okay तो यहाँ पर जैसे मैंटे पेंट्री करती हो तो यहाँ पर आपको सबसे पहले एक आपका ड्रोइंग रूम मिलता है ड्रोइंग रूम का साइज है दस फेट एक इंच वाई बारा फेट इसमें इस तरह से अपना सोफा सेट अप कर सकती है ओके और आगे जाने पर आपको राइट में एक गेस्ट वेड दिया हुआ है रोड की तरफ जिसका साइज 13 फेट है जिससे कि आप इस रोड से भी अपने वेल्डिंग के अंदर अपने धर के अंदर आ सकते हैं अब गाईस यहां से अंदर जाने पर यहां पर यहां पर ओपन मिलता इतना एरिया तो यहां पर जो इस टेर के सोबित 4 इंच का है तो इसके जो है यहां से आप करते हैं यहां से अपवर्ड है जो चार स्टेप 1234 यहां से एक फर्ष्ट लेंडिंग पड़ेगा गाईस तो यहां पर आपका जो ट्रेड है वो आपका तसिंची है और पूरा स्टेर केस की जो लंबाई जो सोरी चावड़ाई है वो आपकी 3 फिट है तो गाईस फर्ष्ट लेंडिंग यह पड़ेगी फिर शेकंड लेंडिंग आपकी करीब आट फिट पर पड़ेगी उसके बाद आप फारिली फर्ष्ट फ्लोर पर पहुंच जाएंगे तो इसका जो इसका डेटेल है वो अगर आपको चाहिए तो आप में कमेंट में जरूर बता सकते हैं तो वहाँ से हम इसका सेक्शन और यहाँ पर पराव डेटेल आपको जरूर मतारेंगे तो इसका टोटल साइज हमने आपको बताय दिया इतना है इस चिसमें आपका staircase और यह पूरा है तो गैस यहां से जो है आपका पूरा नीचे का इसका area यूजे में आ जाएगा क्योंकि यहां से आपकी height आप होती चली जाएगी फिर भी मैंने इधरी आपका dining setup करके दिखाया हुआ है तो इस तरह से आपका dining setup हो जाएगा और यह वाली जो लेंडिंग रहेगी यहां पर यहीं तक आनी है उसके बाद railing लगनी वाली है तो railing इधर भी यहां तक लगेगी और इधर भी यह पूरा railing लगके जाएगा तो यह काफी सुन्दर और बहुत अच्छा मारवल के साथ बहुत अच्छा लगने वाला है कूप जैसे ही आ डू में टाइच टॉयलेट नहीं दिया गया है एक टॉयलेट सिर्फ कोमड है तो यह वाला आपका डबू सी है डबू सी मतलब कमेंड बात तो यहां पर इसका साइज है शे फिट वाई पाच फिट छे इंच चुकि साइज काफी अच्छा है और यहां पर इस तरह से का प्रोविजन दिया गया है यहां से किचिन यह स्टार्ट हो जाता है तो प्लम्मिंग के लिए आपको कोई भी प्रोब्लम नहीं होगा इस वाथ रूम के टॉयलेट के लिए यहां पर वेंटिलेटर दिया गया है इस वो नौत साइड में आगे जाने पर आपको यह गेट मिलता है केचिन का अपना केचिन के लिए चार फिट का बेंडो यहां पर दिया गया है नौर्थ साइड में और यहां पर सिंक आप अपना प्रोविजन रख सकते हैं आगी जाने पर आपको दो वैड्रूम मिलते हैं जो कि मास्टर वैड्रूम है अगर पहले वैड्रूम मे दस पर टेक इंच वैड्रूम में चेंज इसमें गाइस तीन फिट का विल्डो आपको डूर के साथ ही मिलता है जो कि इस बेंड़ परपस यह गाई कि यह जो आपका स्टेर केस रहेगा यहां से आपको प्रोपर मेंटिलेशन मिलता रहेगा क्योंकि स्टेर केस उपर तक ओ इस बेंड़िंग में बेंटिलेशन की कोई भी प्रोब्लम नहीं होने वाले अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो यह प्लान आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुर मत बूलना और चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लेना क्योंकि ऐसे ही और भी क्रियेटि पukem real description में पड़े होई है पाह Secret आपको को में काटक्ट कर सकते हैं सो थेंकि एओ सूबच का सकेइश बाचन् raisinin हीडियो टिलेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट प्लान के साथ दब दर दक करें मिए जैम